Hello guys, welcome to our channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hamdard study circle के रिजल्ट से रिलेटेड, जो कि अभी कुछ दिनों पहले रिटर्न हुआ था हम hamdard study circle का, और तो उसका फाइनली रिटर्न का रिजल्ट आ चुका है। जब आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे hamdard study circle dot in पे, तो वहाँ पर आपको ये जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं फॉर ऑफलाइन और ऑनलाइन इंटरव्यू के लिए, उनकी यहाँ पे लिस्ट मिल जाएगी। जब आप इस लिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसे ही लिस्ट देखने के लिए मिल जाएगी। तो इस लिस्ट में इन्होंने वही बताया है कि आपके इंटरव्यूज़ कहाँ होने वाले हैं और सारा वही प्रोसीजर बताया। On the basis of a written test held on October thirty one, okay, जो आपका एग्ज़ाम हुआ था अक्टूबर थर्टी वन पे, उसके बेस पे इन्होंने कुछ बच्चे शॉर्टलिस्टेड किए हैं किसके लिए, आपके इंटरव्यू के लिए। जो आपका इंटरव्यू होने वाला है वो दिल्ली पे भी होगा और अदर सेंटर्स पे भी होगा, ऑफलाइन भी होगा, ऑनलाइन भी होगा, दोनों मेथड से होगा। और यहाँ पर इन्होंने कुछ प्रिकॉशंस वगैरह बताई हैं पहले ही कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड, तो वो उसका आपको ध्यान में रखना है। All candidate will come their own face mask और हैंड सैनिटाइज़र वगैरह लेके जाना पड़ेगा आपको। Candidate who come for interview will not be allowed to go outside till their interview is over. Okay, जब तक आपका इंटरव्यू होगा तभी तक आप वहीं पर रहेंगे, आप बाहर अलाउ नहीं किए जाएंगे जाने के लिए। Candidate should bring their own food, आपको अपना खाना खुद ले जाना होगा। Candidate candidates have to strictly observe social distancing at all time by keeping a distance of six feet. तो वहाँ वही सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह आपको करनी होगी। <clears throat> तो यहाँ पर पूरी इन्होंने लिस्ट दी है और ये भी बताया है कि कौन सी पर्टिकुलर स्टेट का कहाँ पर आपका इंटरव्यू होने वाला है। तो यहाँ पर इन्होंने पूरा डिटेल दे रखी है। The candidate who appeared at the Thiruvan Thiruvananthapuram centre will have their online interview, ठीक है, उनका ऑनलाइन इंटरव्यू होगा या आपका होगा कैलिकट सेंटर में होगा। और the candidate who appeared at Delhi, Jaipur, Mewat and Moradabad, उनका जो कि है hamdard study circle में होगा, जो कि आपका संगम विहार में, वहाँ पर ऑफलाइन इंटरव्यू होगा। और कैंडिडेट फ्रॉम कानपुर, जो लोग जो बच्चे कानपुर से अप्लाई किया था उनका इंटरव्यू लखनऊ में होगा। और ये पूरा इन्होंने सीक्वेंस दे रखा है और यहाँ पर पूरी ये इनकी ईमेल आईडी है, आप इस पर भी जा कर के अपना पूछ सकते हैं। ये यहाँ पर देखें तो इन्होंने पूरे स्टेट वाइज एड्रेस वगैरह दे रखे हैं, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप देख सकते हैं कहाँ पर आपका इंटरव्यू वगैरह रखा गया है। अब हम बात कर लेते हैं लिस्ट की। तो ये आपकी लिस्ट है, यहाँ पर आपको पूरा डेट वगैरह दे रखा है, रिपोर्टिंग टाइम वगैरह भी दे रखा है, इंटरव्यू मोड क्या होगा वो भी बता दिया। यहाँ पर ऑनलाइन होगा, इनका जो भी है ये मोहम्मद इरफान, तो इनका जो है ऑनलाइन होने वाला इंटरव्यू ये पूरा यहाँ पर। और जिनका ऑफलाइन होने वाला वो भी इन्होंने बता दिया, मोहम्मद तौसीफ आलम, यानी कि दिल्ली में ही है, तो इनका छब्बीस ग्यारह को है इंटरव्यू, ओके, यानी कि आज था इनका इंटरव्यू। तो वही सारी चीज़ें <coughs> इन्होंने यहाँ पर डिस्कस कर दी हैं, पूरा ऑनलाइन ऑफलाइन के बारे में सब कुछ बता दिया। तो ये बच्चे जो टोटल इस बार शॉर्टलिस्टेड हुए हैं इंटरव्यू के लिए वो भी देख लेते हैं, इनका पूरा कितने बच्चे इन्होंने सेलेक्ट किए हैं इस बार। ये अप्रॉक्स जो बच्चे बैठने वाले हैं इंटरव्यू में, ये फोर एटी टू स्टूडेंट जो है वो इंटरव्यू देंगे। अब फिर इसमें से ये अपने अकॉर्डिंग जितनी भी सीट होंगी डेढ़ सौ ढाई सौ उस हिसाब से ये एलोकेट कर देंगे।